Please subscribe the channel. Welcome to Total Taste Niski's Kitchen. चलिए आज बनाते हैं बेहद स्वादिष्ट मैंगो शेक। मैंगो शेक बनाने के लिए हमने एक अच्छा पका हुआ आम ले लिया है और अब हम इसका पल्प निकाल लेते हैं। मेरा आम कुछ ज़्यादा पका हुआ है, अगर आपका आम इससे कम पका हुआ है तो आप उसको स्लाइसेस में भी काट लेते हैं। और इस तरीके से आम को छीलकर आप उसको स्लाइसेस में काट लें या ऐसे इसका पल्प निकाल लें। अब हम ये अपना आम का पल्प एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और ये देखिए हमने अपना पल्प मिक्सी के जार में डाल दिया है। और अब हम इसमें शुगर डालेंगे। शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, आपको जैसी भी पसंद है। और शुगर डालने के बाद अब हम इसमें कुछ आइस क्यूब्स डाल देंगे। और ये देखिए हमने आइस क्यूब्स डाल दिए हैं। और अब हम मिक्सी के जार का ढक्कन लगाकर इसको तीन से चार मिनट तक ब्लेंड कर लेंगे ताकि हमारा जो शुगर है वो अच्छी तरह इसमें घुल जाए और हमारा जो आम है वो अच्छी तरह ब्लेंड हो जाए। और ये देखिए हमारा आम अच्छी तरह ब्लेंड हो चुका है। अब हम इसमें दूध डालते हैं। और ये देखिए मैंने एक बड़ा कप दूध का लिया है। दूध आपका चिल्ड होना चाहिए, आपने इसमें गर्म दूध नहीं डालना है। और हमने इसमें अब दूध डाल दिया है। और दूध डालने के बाद अब हम इसको दो से तीन मिनट तक फिर से ब्लेंड कर लेंगे ताकि जो हमारा दूध है वो हमारे आम में अच्छी तरह मिक्स हो जाए और हमारा मैंगो शेक अच्छा स्मूथ बनकर तैयार हो। और ये देखिए हमारा मैंगो शेक बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं। अब हमने इस मैंगो शेक को अपने एक गिलास में डाल लिया है और अब हम इसको डेकोरेट करेंगे। इसको डेकोरेट करने के लिए मैंने कुछ किशमिश लिए हैं और ये देखिए मैंने इसमें अपनी किशमिश डाल दी है। और अब हम कुछ कटे हुए नट्स लेंगे। और ये देखिए हमने कुछ नट्स हैं जो काट लिए हैं और अब हम इनको भी इसके ऊपर डेकोरेट कर देते हैं। और ये मैंने अपने कटे हुए नट्स भी मैंगो शेक के ऊपर डाल दिए हैं। और ये देखिए हमारा हेल्दी और delicious मैंगो शेक बनकर तैयार हो गया है। गर्मी के मौसम में आम मैंगो शेक तो बहुत ही ज़्यादा tasty होता है और अभी तो आम का सीज़न भी चल रहा है, तो आप भी इस tasty मैंगो शेक को एंजॉय करें। और अगर आपको यह पसंद आया है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबा दें।